सो गाइस, सैमसंग फ़ोनों में अगर आप लोग गैलेक्सी स्टोर यूज़ कर रहे हैं और गैलेक्सी स्टोर में अगर आप लोगों को ऑटो डाउनलोड को बंद करना है तो कैसे करेंगे वो हम आप लोगों को इस वीडियो में बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करते उससे पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो इसके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग अपने फ़ोन में सेटिंग्स ओपन कर लीजिएगा। देन आप लोग को यहाँ पे क्लिक करना होगा ऐप्स पे। ऐप्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप लोग को सर्च कर लेना होगा या फिर आप लोग खुद से ढूंढ सकते हैं गैलेक्सी स्टोर। ठीक है, तो यहाँ पे आ चुका है गैलेक्सी स्टोर, इस पर हम क्लिक करेंगे और इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। अब आप लोग को स्टोरेज पे क्लिक करना होगा। देन आप लोग को इसका डाटा को क्लीन कर देना होगा। डाटा क्लीन करेंगे तो भी आप लोग को ऑटो डाउनलोडिंग यहाँ पे बंद हो जाएगा। उसके बाद सेकेंड आप लोग को क्या करना होगा, थोड़ा स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे देखिए एडवांस्ड में आप लोग को मिलेगा इंस्टॉल अननोन ऐप्स, इस पर क्लिक करें और अगर इसका सोर्स अलाउ होगा तो आप लोग को इसको ऑफ कर दें। जैसे कि अलाउ कर दिया, आप लोग को ऑफ करना होगा तो आप लोग के फ़ोन में ऑटोमेटिकली कोई भी ऐप डाउनलोड नहीं होगा। अगर इंस्टॉल अननोन ऐप्स का ऑप्शन यहाँ पे आप लोग को देखने को नहीं मिल रहा है तो आप लोग बैक आएंगे और आप लोग को जाना होगा अपने फ़ोन में बायोमेट्रिक्स एंड सिक्योरिटी पे। उसके बाद थोड़ा स्क्रॉल करेंगे तो यहीं पे आप लोग को मिलेगा इंस्टॉल अननोन ऐप्स, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम ढूंढ लेते हैं अपना गैलेक्सी स्टोर, ये आ चुका है, इस पर क्लिक करेंगे और ये अलाउ होगा तो आप लोग को सिंपली इसको डिनाई कर देना है। तो आप लोग को सिंपली ये सेटअप को फॉलो करना है। आप लोग का गैलेक्सी स्टोर से कोई भी एप्लीकेशंस ऑटोमेटिक डाउनलोड नहीं होगी। आई होप आप लोग को वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.